हेलो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है UMA study group में और इस वीडियो में जानेंगे कि किस प्रकार से आपको GK की तयारी करनी चाहिए कौन कौन ची बुक्स आपको परनी चाहिए सारी जानकार इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ लेकिन उससे पहले इस चीज को समझ लीजिए कि किस प्रकार के एक्जाम में किस प्रकार की GK पुछी जाती है जैसे अगर आप तयारी कर रहे हो SSE की एक्जाम की तो इसमें history, geography, general science related question पुछी जाते है UPSC में आपको पताईए GS पुछी जाती है railway exam में ज़दतर static GK और general science पुछी जाती है bank के exam के अगर मैं बात करो तो economics, उसके बाद financial education और bank से related जानकारिय आपको पताऊना चाहिए और अलग-अलग state government exam में अलग-अलग syllabus होता है तो उस प्रकार से आपको तयारी करनी होती है लेकिन अगर मैं बात करो मोटे दोरबर तो इन सब ही exam में GK पुछी जाती है अब आपके दिमाग में ये कुछन आगा कि GK की तैयारी करने के लिए किस प्रकार के strategy होनी चाहिए तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ अगर आप सुरुवात कर रहे हो तो आपको सबसे पहले daily current affairs जरूर देखना चाहिए और अगर आप जिस पर exam के तैयारी कर रहे हो SAC, UPSC, bank या किसी भी government exam की तो उसके syllabus के according, उसके level के according, paper के level के according आपको जो है तैयारी करने होगी और अगर मैं आपको बता दूँ जैसे भी आप तैयारी करोगे तो उस तैयारी कि आपको proper notes बनाना है, notes अगर आप खुद बनाओगे तो आप जधा बेतर तरीके से याद कर पाओगे और आपको पता ही है कि mock test daily solve करना है, mock test बहुत जरूरी है ताकि आप सही तरीके से exam को attempt कर पाओगे अब आपको दिमाग में आगा कि कौन-कौन सी books पढ़नी चाहिए, तो मैं आपको बता दूँ जो board से board सी book है, जैसे NCRT, CBSC और RBSC की books, जो boards की book है, वही मेरे साब से आपको पढ़नी चाहिए, क्योंकि ये जो book है, ये authentic आती है, और सारे प्रश्न इन ही में से पूछी जात है, अब आपके दिमाग में आगा कि क्या इन से काम चल जाएगा, तो मेरे साब से इनके लावा best writer अगर कोन है, तो उसकी book भी आप पढ़ सकते हो, और उसके बाद अगर आप अच्छे से त्यारी करना चाहते हो, तो जिस भी exam के आप त्यारी कर रहे हो, उसके previous year की पूरी book जरू कर लीजिए, ये कर लोगे, तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्ण पूझ जाता है, और उसके बाद अगर आप एक book practice set की लेड़ा चाते हो, एक्जाम से पहले, तो practice set जरू ले आना, अब इस चीज को भी समझ लीजिए कि किस प्रकार से depression के लिए आपको सबसे पहले time table बहुत ही जरूरी है, daily अपने हिसाब से time table बनाईए, classes देखिए, notes बनाईए, edit दीजिए, और उसके बाद आपको चाहिए regularity और consistency, ये बहुत ही जरूरी है, अगर आप किसी भी government exam की तयारी कर रहे हो, तो consistency रखिए और regularity रहे है, जो भी आपको रहना है, मैं उम्मीद करूँगा आपको सारी जानकर इस वीडियो में मिल गई होगी, इस वीडियो में इतना ही, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना, और अगर कोई doubt है, तो नीचे comment कर देना, मैं आपका reply कर दूँगा, फिर भी अग वीडियो को लाइक हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जाहिंद